Anam Logic में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि IRCTC का जो customer care number है वो आपको कहाँ मिलेगा। ठीक है, अगर आपको IRCT, I, IRCTC का अगर customer care अगर number चाहिए तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आए। पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि IRCTC का हमको ज़रूरत क्यों पड़ती है। दोस्तों, ये आपको भी अच्छी तरह पता है और मुझे भी अच्छी तरह पता है कि IRCTC की ज़रूरत हमें ट्रे-, ट्रेन की बुकिंग करने के लिए यूज़ होता है, फ़्लाइट की टिकट बुकिंग करने के लिए यूज़ होता है और बहुत सारी जो हमारी मतलब कि हम जैसे हॉलीडे पैकेज वगैरह लेते हैं ये सब चीज़ें के लिए यूज़ होता है। और IRCTC का एजेंट बनने के लिए भी हमें IRCTC के ए, ए, साइट्स की ज़रूरत होती है, जिसके ज़रिए से हम महीने का पचास से साठ हज़ार रुपया बड़े आसानी से कमा सकते हैं। और उसकी इंफॉर्मेशन के लिए हमें उनकी, उनकी पूरी जानकारी, उनकी पूरी मालूमात हासिल करने के लिए हम IRCTC के customer care का number ढूंढने के लिए हम, हमें ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो मैं आज इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा। तो इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए ताकि आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए कि आपको IRCTC का customer care number आपको उनकी वेबसाइट पे कहाँ पे मिलेगा। ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अभी मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे हूँ। आप जैसे कि जो जो चीज़ें मैं मोबाइल पे कर रहा हूँ ना, वो वो चीज़ आप अपने डेस्कटॉप या पीसी के ऊपर भी कर सकते हो। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए कि आप है ना गूगल क्रोम स्टार्ट कीजिए। ठीक है, गूगल क्रोम स्टार्ट करने के बाद क्या उसमें आप सिंपल सा यहाँ पे सर्च कीजिए। जैसे कि यहाँ पे मैं गूगल क्रोम अभी शो, ए, ओपन करूँगा तो आपको गूगल यहाँ पे दिखाई देगा। ठीक है, तो गूगल दिखाई देने के बाद यहाँ पे सिंपल सा आपको क्या सर्च करना है, IRCTC। IRCTC। दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दूं, अगर आपको IRCTC का एजेंट बनना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, या फिर आपको आई बटन में भी इसका मिल जाएगा कि मैंने पूरा इसके ऊपर एक पूरा के पूरा वीडियो बनाया है कि आप IRCTC का एजेंट किस तरीके से बन सकते हो। तो आई बटन पे भी मिल जाएगा और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वो वीडियो देख लेना। अब मैं इसमें इस वीडियो में आपको customer care का number देता हूँ। तो सिंपल सा आपको यहाँ पे IRCTC आपको ओपन करना है और यहाँ पे देखिए सर्च में आ भी जाता है और यहाँ पे सिंपल सा इसकी इनकी वेबसाइट को ओपन करना है। तो दोस्तों सबसे पहले ना यहाँ पे जो वेबसाइट IRCTC की आपको दिखाई दे रही है ना, सबसे देखिए मैंने टिक भी लगाया I R C T C dot co dot in, इसके ऊपर ही क्लिक करना है। बाकी दूसरी कोई वेबसाइट के ऊपर आपको जाना नहीं है कि थोड़ा स्क्रॉल करके देखें ये I R C T C dot com, इस पर नहीं जाना है हमको, हमको इस पर जाना है I R C T C dot co dot in के ऊपर। ठीक है, फिर इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, अभी लॉगिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको सिंपल सा आपको बताऊंगा। ठीक है, यहाँ पे इसको ओके कर दीजिए और ये अगर डेस्कटॉप मोड पे नहीं है तो इसको यहाँ पे सिंपल सा साइड में आके डेस्कटॉप मोड पे कर लीजिए। ठीक है, अब ये डेस्कटॉप मोड पे हो गया, तो सिंपल से ये डेस्कटॉप मोड पे आ गया है। ठीक है, ये अब हम आ गए IRCTC की वे-, ऑफि-, ऑफिशियल वेबसाइट। अगर नहीं समझ में आता है आपको गूगल पे नहीं सर्च करने हो रहा है तो इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ठीक है, फिर उसके बाद आपको क्या करना है, customer care का number customer care का number आपको चाहिए होगा। तो customer care के number के लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो बॉक्स दिखाई दे रहा है, यहाँ पे जो बॉक्स दिखाई दे रहा है, ये बॉक्स देखिए मैंने टिक भी लगा दिया है। IRCTC IRCTC के लोगों के बाजू में ये एक बॉक्स दिखाई दे रहा है। इस बॉक्स के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो, ठीक है, यहाँ पे train holiday stay flight loyalty meals promotion at station ये सब वगैरह आया। फिर उसके बाद देखिए कॉन्टेक्ट अस आया। स्किप मत करना क्योंकि मैं आपको आगे भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है, स्किप मत करना। तो यहाँ पे देखिए कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट अस के ऊपर आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे देखिए इसका customer care number साफ-साफ आपको दिखाई दे रहा है। और इसमें दो लैंग्वेज है, ठीक है। अगर आप इंडिया में देख रहे हो तो आप हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इस number पे बात कर सकते हैं, ठीक है। अगर आई बुक आई आई टिकट या ई टिकट के बारे में इंक्वायरी करना है तो यहाँ पे उनका ईमेल आईडी भी है care at the rate I R C T C dot co dot in पे, ठीक है। और कैंसलेशन ई टिकट करना है तो e ticket at the rate I R C T C dot co dot in पे आपको ईमेल करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पूरा इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप अच्छी तरह पढ़ लीजिए। और इनका ऑफिस है न्यू दिल्ली के अंदर, ठीक है। एड्रेस वगैरह पूरा के पूरा दिया हुआ है। और यहाँ पे एक customer care का number भी इन्होंने बहुत आसानी से यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। तो ये customer care number के ऊपर जाके आप बात कर सकते हैं। अगर आपको एजेंट बनना है तो एजेंट का पूरी की पूरी सलाह आप यहाँ से प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आपको टिकट बुक करवाना है, कैंसिल करवाना है, उसका क्या प्रोसेस है, कैसे लॉगिन करना है वगैरह वगैरह, ये पूरा प्रोसेस आप यहाँ से हासिल कर सकते हो, ठीक है। तो ये था आज के वीडियो का टॉपिक कि आप IRCTC के customer care का number किस तरीके से हासिल करेंगे। दोस्तों अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई है तो सबसे पहले मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.